Jayeshbhai Jordaar के ट्रेलर लॉन्च के मौके पर ranveer singh ने यशराज फिल्म्स के बैंड बाजा बारात के अनुभव को शेयर किया। उन्होंने अपने बॉलीवुड डेब्यू से पहले आदित्य चोपड़ा द्वारा दी गई सलाह के बारे में बात की। उन्होंने कहा, मेरी पहली फिल्म की रिलीज से पहले मेरे पोस्टर हर जगह लगाए गए थे। मैं एक फिल्म देखने गया था जहां मैंने अपने पोस्टर के सामने दो लोगों को खड़ा देखा था। मैं रुक गया क्योंकि मैं सुनना चाहता था कि वो क्या कह रहे हैं। उन्होंने कहा, ये कौन है, ये हीरो नहीं दिखता। इंडियन एक्सप्रेस से बातचीत में ranveer singh ने कहा कि इससे पहले आदित्य चोपड़ा ने मुझे दूसरी मुलाकात में कहा था, तुम ऋतिक रोशन नहीं हो तो तुम अभिनय कर लेना। एक्टर ने कहा, मैं ऐसा करने में सक्षम होने के लिए बस धन्य हूँ। यही कारण है कि मेरा दिल कृतज्ञता से भरा है। जयेश भाई जोरदार यशराज फिल्म्स की फिल्म है। वहीं ranveer ने चोपड़ा की फिल्म से ही डेब्यू किया था। यशराज फिल्म्स की लेडीज वर्सेस रिक्की बहल में भी ranveer नजर आए थे। ranveer singh की फिल्मों में लुटेरा, गोलियों की रासलीला रामलीला, बाजीराव मस्तानी, पद्मावत, गली बॉय और सिम्बा जैसी फिल्में हैं। वर्क फ्रंट की बात करें तो ranveer singh को आखिरी बार तिरासी में देखा गया था। वो अगली बार सर्कस में दिखाई देंगे, जो शेक्सपियर के नाटक द कॉमेडी ऑफ एरर्स का हिंदी वर्जन है। वहीं वह करण जौहर की रॉकी और रानी की प्रेम कहानी में आलिया भट्ट के साथ नजर आएंगे।